हेलो, सो कैसे हैं आप लोग? आज हम वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं digital twin technology के बारे में। बेसिकली digital twin technology जो है वो इंजीनियर्स के ज़्यादा काम की होती है। इंजीनियर्स जब भी कोई चीज़ को डिज़ाइन करते हैं, किसी प्रोडक्ट को डिज़ाइन करते हैं, तो उनको यही बात दिमाग में रखनी पड़ती है कि वो जो प्रोडक्ट जो डिज़ाइन कर रहे हैं, जब भी वो मैन्युफैक्चर होगा, जब वो फिजिकल प्रोडक्ट बनेगा, तब वो कैसा फ्यूचर में वर्क करेगा, उसके अंदर क्या-क्या प्रॉब्लम्स आएंगी। और जैसा कि आज का जो एरा है इसके अंदर इतनी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें बन रही हैं जिनके अंदर अगर कोई एरर आ जाता है तो उस एरर को सॉल्व करना हर किसी का मतलब बस की बात नहीं होती, बहुत आसान नहीं होता छोटे से एरर को फाइंड करना, मतलब आसानी से पता नहीं लग पाता कि उस चीज़ के अंदर, उस प्रोडक्ट के अंदर क्या प्रॉब्लम है, क्या इशू है, उस मशीन के अंदर कहाँ प्रॉब्लम आ रही है, क्या इशू आ रहा है। और सपोज कीजिए अगर उस प्रोडक्ट, उस मशीन के अंदर उन्होंने एरर करेक्ट भी कर दिया, ठीक भी कर दिया, तब भी उसकी कोई गारंटी नहीं है कि वो फ्यूचर में कैसा प्रोडक्ट जो है वो बिहेव करेगा, वो जो एरर है वो दोबारा तो नहीं आ जाएगा। तो इन्हीं सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए digital twin technology का इजाद हुआ है। अब बात करते हैं डेफिनेशन की। अगर digital twin technology की डेफिनेशन की बात करें, digital twin technology एक वर्चुअल रिप्रेजेंटेशन है किसी भी फिजिकल प्रोडक्ट का। जैसा कि नाम से पता चल रहा है, digital twin, डिजिटल मतलब वर्चुअल और twin मतलब उसकी कॉपी। तो किसी भी प्रोडक्ट की कॉपी बनाते हैं वो डिजिटल फॉर्म में, वर्चुअल फॉर्म में, और उसको एनालाइज करते हैं। सपोज करिए कि इंजीनियर्स ने एक building डिजाइन करी, उस building का एक छोटा मिनिएचर भी बना दिया, बट अब वो building जो है वो किस तरह से रिएक्ट करेगी, जो डिफरेंट डिफरेंट एनवायरनमेंट की जो कंडीशंस होती है उसके ऊपर, तो वो कैसे डिसाइड होगा, वो कैसे पता लगाएंगे, और फ्यूचर में वो building कैसा बिहेव करेगी, किस मटेरियल से क्या बिहेवियर चेंजेस होते हैं, वो कैसे पता लगाया जाएगा। तो यहाँ पर digital twin technology का रोल बहुत आसानी से आ जाता है कि building के अंदर कुछ सेंसर्स लगाए जाते हैं जिससे उसी building की एक वर्चुअल कॉपी बनाई जाती है। तो जब भी आप उस फिजिकल प्रोडक्ट पे ट्राई करते हैं, जैसे कोई भी एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं फिजिकल प्रोडक्ट पे, तो सेम उन्हीं डेटाज को लेके, उन डेटाज का simulation करके जो वर्चुअल प्रोडक्ट है वो काफ़ी सारी चीज़ें, काफ़ी सारा डेटा आपको दिखा देता है कि वो building अलग-अलग मटेरियल्स पे क्या-क्या बिहेव करने वाली है। अब बात कर लेते हैं कि digital twin technology जो है वो काम कैसे करती है। अगर एग्जाम्पल के साथ मैं आपको समझाऊं मैं तो लाइक एक car है, car के अंदर जो ब्रेकिंग सिस्टम होता है हम उसी का एग्जांपल लेते हैं। पूरी की पूरी जो car है उसके अंदर ढेर सारे सेंसर्स हैं, तो उन्हीं सेंसर्स के अंदर एक ब्रेक में भी सेंसर्स लगे हुए हैं। अब digital twin technology क्या करती है, उसी ही car की एक और कॉपी बना दी वर्चुअल फॉर्म में, मतलब उस car के अंदर जो भी कुछ होने वाला है, जो भी कुछ हो रहा है, वो सारी एक वर्चुअल फॉर्म में अपने पास एक डेटा रहता है। तो वो डेटा इतनी आसानी से रीड किया जा सकता है जिससे हम बहुत आसानी से प्रॉब्लम्स को पता लगाते हैं। एग्जाम्पल देते हैं, जैसे car के अंदर ब्रेक्स होते हैं, जब भी कोई आदमी या कोई भी इंसान उस ब्रेक को प्रेस करता है तो वो सेंसर्स क्या काउंट करने का, उस डेटा को सिमुलेट करते हैं। कैसे? जैसे उसने ब्रेक प्रेस किया तो सबसे पहला simulation ये होगा कि वो जो ब्रेक है वो कितनी पावर से प्रेस हुआ है, ठीक है। उसके बाद में simulation ये होगा कि कितनी जल्दी प्रेस किया, मतलब एक तो तुरंत दबा दिया या धीरे धीरे वो उसको दबा रहे हैं इस चीज़ को। जब भी ब्रेक प्रेस हो रहा है तो कितना ब्रेक फ्लूइड जो होता है वो आगे जा रहा है, ये सारी चीज़ें भी इसके अंदर simulation में आती हैं। देन उसके बाद simulation ये होता है कि जब आपने ब्रेक प्रेस किया तो कितनी पावर से और कितनी जल्दी जो है वो जो ब्रेक है वो एक्टिवेट हुए। तो ये सारी simulation करने के बाद में उसी की एक कॉपी बनाई जाती है, एक वर्चुअल फॉर्म बनाया जाता है जिससे उस डेटा का एनालाइज किया जाता है। जैसे अभी रिसेंटली पोर्शे ने भी ये जो है कार के अंदर ये टेक्नोलॉजी यूज़ की है, जिससे हम क्या है इन सब प्रॉब्लम्स को पता लग पाएंगे। जैसे अगर मैं ब्रेक की ही बात करूं, बाकी सब जगह काम करता है digital twin technology, मैं सिर्फ ब्रेक आपको समझाने के लिए बता रहा हूं कि पोर्शे ने भी यही किया है कि अगर आपके जैसे गाड़ी के अंदर ब्रेक हैं, आपने ब्रेक प्रेस किया और आपकी जो डेली रूटीन है, आप जो डेली यूज़ करते हैं उन ब्रेक्स को, उन ब्रेक्स को यूज़ करते करते digital twin technology क्या करती है, उन उसका एक कॉपी बना देती है। मतलब वो एक आइडिया लगा देती है कि भाई आप रेगुलर इस तरह का ब्रेक यूज़ करते हैं तो फ्यूचर में आपका गाड़ी के अंदर ब्रेक के अंदर कोई प्रॉब्लम आने वाली है या नहीं आने वाली है, अगर आने वाली है तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है, अगर वो सीरियस होगी तो क्या होगा, आपको इंडिकेशन मिल जाएगा, जो भी एरर होता है उसका पता लग जाएगा। अगर यूजेस की बात करूं कि digital twin technology कहां कहां पे यूज आती है, तो जैसे मैंने बताया कार्स में यूज आती है, बिल्डिंग्स में ये यूज आती है, या फिर आपकी जो bridge बनाते हैं bridge के अंदर यूज आती है, जो jet engines बनते हैं उसके अंदर यूज आती है। तो ये काफ़ी सारी चीज़ों में हेल्पफुल होती है क्योंकि कॉम्प्लिकेटेड पार्ट्स होते हैं, एरर्स फाइंड करना आसान नहीं होता है, तो उसी के लिए ये टेक्नोलॉजी बहुत काम की है। सो लास्ट में अगर मैं आपको बताऊं कि digital twin technology क्या होती है, तो वो एक वर्चुअल रिप्रेजेंटेशन है किसी भी फिजिकल प्रोडक्ट का, जिससे आप उसकी फ्यूचर और प्रेजेंट में जो भी कंडीशंस हैं या फिर जो भी प्रॉब्लम्स आने वाली हैं उसके बारे में पता लगा सकें। तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। So thank you so much मेरी वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद।